नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel doctor Shashikant homeopathic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कुछ भी खाते हैं या बहुत सारे फल, विटामिन्स, मिनरल्स की गोली खाते हैं, काजू, किशमिश, छुआरा सब कुछ खाते हैं, लेकिन आपके बॉडी को, आपके शरीर को लगता नहीं। खाना आप बहुत अच्छे से खाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट खाना खाते हैं, आप सब कुछ खाते हैं, लेकिन उसके बाद भी जो आपका बॉडी है वो बिल्डअप नहीं होता। आपका बॉडी बनने के बजाय और सूखता जाता है। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। कौन से ऐसे कुछ कारण हैं कि जो आप सब कुछ खाते हैं उसके बाद भी आपके जो बॉडी है वो डेवलपमेंट नहीं करता। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को दबा लें ताकि नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। यदि आपका जो शरीर है वो डेवलपमेंट के बजाय सूखता जा रहा है तो कौन से ऐसे कारण हैं कि जिनके वजह से आपका जो बॉडी है वो बिल्डअप नहीं करता। तो जो सबसे पहला कारण है वो है एसिडिटी या गैस। यदि आप बहुत लंबे समय से एसिडिटी और गैस से परेशान हैं, बहुत अच्छा खाना भी खाते हैं, आप सब तरह के न्यूट्रिएंट्स भी लेते हैं, मीट, मांस, दूध, किशमिश, छुआरा, बादाम इत्यादि और भी जो चीज़ें खाते हैं, उसके बजाय भी आपकी बॉडी को लगता नहीं। क्यों? क्योंकि आपको एसिडिटी या गैस की प्रॉब्लम है। जो दूसरा इसका रीजन है वो है थायराइड। यदि आप बहुत ज़्यादा लंबे समय से थायराइड से पीड़ित हैं तो थायराइड का थायराइड की वजह से आपको एक होता है जो थायराइड, बहुत लोग कहते हैं कि सूखा वाला थायराइड, तो आपका जो डेवलपमेंट के बजाय आपका जो शरीर है, बॉडी है, वो सूखता जाता है। यदि आपको लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है या लीवर सोराइसिस हो गया या आ, आपका जो पाचन शक्ति है बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है, तो उसके कारण भी आपको कुछ भी खाते हैं, अच्छे से खाते पीते हैं, उसके बाद भी आपको बॉडी को नहीं लगता। अब हम जानेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में या क्या क्या इसके ट्रीटमेंट है। जो सबसे इफेक्टिव मेडिसिन मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जो यदि आप इस मेडिसिन को लंबे समय तक सेवन करते हैं तो आपका जो बॉडी है, जो आपका शरीर है, बहुत ही अच्छा एक से डेढ़ महीने के अंदर बॉडी डेवलपमेंट करेगा। जो यदि आपको एसिडिटी बहुत लंबे समय से प्रॉब्लम है, गैस से बहुत ज़्यादा लंबे समय से परेशान है, खाना बहुत अच्छे तरह से खाते हैं, आपके शरीर को लगता नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा खट्टे ढकारे आती हैं, पेट फूल जाता है, पेट में जलन होता है, यदि ऐसे प्रॉब्लम है आपको तो आप गैस गो ड्राप चार से पाँच बूंद सुबह दोपहर शाम तीन टाइम ले, आपको गैस में आपको रिलीफ होगा। और उसके साथ ही आपको जो आपका बॉडी है आपका बन नहीं रहा है, सूखता जा रहा है, तो आपको उसमें भी बहुत अच्छे सुधार मिलेंगे।
यदि आपको लीवर से रिलेटेड कोई डिजीज है या पाचन शक्ति कमज़ोर है, लीवर से ज़्यादा रिलेटेड प्रॉब्लम है या बहुत लंबे समय से यदि आपको टाइफाइड हो गया या अन्य भी ऐसे बीमारियां हैं कि जो लीवर को अफेक्टेड करती हैं, तो यदि ऐसा कंडीशन है तो आप इस कंडीशन में आप सब कुछ खाइए लेकिन आपका जो बॉडी है वो डेवलपमेंट नहीं होगा। तो आप इस कंडीशन में चेलिडोनियम क्यू, कार्डियोस्मार्स क्यू और साथ में चाइना क्यू, इस तीनों मदर टिंचर को इक्वल क्वांटिटी में मिला करके 20 बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम ले, आपको बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। आपके लीवर में भी सुधार होंगे और साथ में लीवर के साथ साथ आपका जो बॉडी जो, जो खाने पीने के बाद आपके बॉडी कुछ लगता नहीं था तो वो आपको बहुत ही अच्छे रिस्पांस मिलेंगे, आपका बॉडी डेवलपमेंट करेगा, उसमें सुधार होगा। अब हम बात करेंगे थायराइड। जो यदि आप थायराइड से पीड़ित हैं, थायराइड से परेशान हैं, लंबे समय से आप गोली खाते हैं और आप कुछ भी खाते हैं तो आपके शरीर को लगता नहीं, तो इस कंडीशन में आप थायराइडिनम थ्री एक्स दो गोली सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आप चुबला करके ले, आपको बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। और साथ में इसके मैं जो बहुत ही अच्छे रिस्पांस मैं अपने ओपीडी में, अपने प्रैक्टिस में सबसे ज़्यादा इसे यूज करता हूँ। जो इस मेडिसिन को लेने के बाद ये मेडिसिन आप कम से कम 3 महीने अवश्य कंटिन्यू करें, आपको अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। यदि आप बहुत ज़्यादा दुबला पतला हैं, वीकनेस आपका बहुत ज़्यादा है, कमजोरी बहुत ज़्यादा आपको लगता है, तो आप अल्फ़ा माल्ट फोर्ट जो मेडिसिन कंपनी के है, रात में सोते समय एक गिलास दूध के साथ आप उसमें 2 चम्मच अल्फ़ा माल्ट फोर्ट डाल करके आप रात में अवश्य लीजिए। आप देखेंगे कि जो आपका पाचन शक्ति कमज़ोर था, आपका जो बॉडी सूख रहा था, भूख में कमी था, चक्कर आ रहा था, वीकनेस था, ये धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगे। इस जो मेडिसिन है, इस मेडिसिन को आप कम से कम 3 महीने अवश्य लें, आपको अवश्य लाभ होगा। तो इन कारणों की वजह से यदि आपका शरीर डेवलपमेंट नहीं करता, आपका शरीर या बॉडी आपका बिल्डअप नहीं करता, शरीर सूखता जा रहा है, तो इस कंडीशनों को जो कारण जाने, आप अपने कारणों को जान करके आप इस मेडिसिन को ले, आपको बहुत अच्छे रिस्पांस मिलेंगे। यदि आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए नंबर पर ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं और हमसे किसी भी तरह का जो क्वेरी है आप पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।